ब्रेड और मटर का नाश्ता बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार वाइट वाले ब्रेड लिए हैं। ब्रेड को इस तरीके से तोड़ करके मिक्सर जार में डाल लेंगे। मैंने यहाँ पे वाइट ब्रेड लिए हैं, आप चाहे तो इसकी जगह पे ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब मैं डालूँगी इसमें तीन टेबल स्पून रवा, सूजी, जो भी आप इसे बोलते हो, रवा डाल देंगे तीन टेबल स्पून। अब डालूँगी मैं इसमें हाफ कप दही। दो मैंने हरी मिर्च ली है, इसको बीच में से काट लिया है। हरी मिर्च डाल देंगे, नमक डाल देंगे। नमक बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग अभी स्टफिंग बनाएंगे, स्टफिंग में भी नमक डालेंगे तो नमक हमें थोड़ा ही ऐड करना है। थोड़ा सा पानी डालेंगे। अब हमें इसको पीस लेना है, बिल्कुल बारीक पीसना है। ये देखिए बैटर को मैंने पीस लिया है, बिल्कुल ऐसा ही रहना चाहिए ये। अब इसे अलग बाउल में निकाल लेंगे। और देखिए बैटर की जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल ऐसी रहनी चाहिए। बहुत ज़्यादा इसको पतला नहीं करेंगे और बहुत ज़्यादा इसको गाढ़ा भी नहीं रखेंगे, बिल्कुल इसी तरीके का होना चाहिए। अब हम करेंगे यहाँ पे स्टफिंग की तैयारी। तो मैंने एक पैन ले लिया है, जिसमें डाला है दो टेबल स्पून Oil. अब डालेंगे इसमें सबसे पहले हाफ टी स्पून जीरा। जीरे को थोड़ा सा चटकने देंगे। देखिए जीरे का जो कलर है वो चेंज हो गया है। तब इसमें डाल देंगे एक कटी हुई प्याज और दो ग्रीन चिली डाल देंगे। प्याज को हमें थोड़ा सा भून लेना है। ये देखिए प्याज को मैंने थोड़ा सा भून लिया है। तो अब इसमें डाल देंगे half teaspoon ginger garlic paste. प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा उसका कलर चेंज हो जाए उतना ही इसको भूनेंगे। लहसुन डाल करके उसको भी थोड़ी देर भून लेंगे। अब मैं इसमें ऐड करूँगी कुछ मसाले। तो मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ one four teaspoon red chilli powder, one four teaspoon हल्दी पाउडर। ज़्यादा मसाले इसमें ऐड नहीं करेंगे, बस डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर इसको भून लेंगे प्याज के साथ, ताकि हल्दी का जो कच्चा स्मेल है वो ख़त्म हो जाए। कुछ सेकंड के लिए इनको भून लेंगे ऐसे ही। मसालों को मैंने थोड़ी देर भून लिया है। अब इसमें डाल देंगे वन कप फ्रेश हरा मटर। मटर को डाल करके इसको थोड़ी देर मटर को भूनेंगे अब हम दो से तीन मिनट, ताकि जो मटर है वो थोड़ा सा गल जाए। मटर को गलाने के लिए अब डाल देंगे इसमें नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। अब भुनेंगे थोड़ी देर इसको।
और ये देखिए मैंने मटर को तीन से चार मिनट पका लिया है और जो मटर है वो अच्छे से कुक हो गया है। मटर को कुक होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। लास्ट में मैं इसमें ऐड करूँगी गरम मसाला। तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ वन फोर टी स्पून गरम मसाला। गरम मसाला डाल करके इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और मैं इसमें कोई मसाला ऐड नहीं करूँगी। मिक्स करके अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने देंगे। और ये देखिए जो स्टफिंग है वो थोड़ी सी ठंडी हो गई है तो अब हम इसको पीस लेंगे। तो मैंने यहाँ पे मिक्सर का जार लिया है। जार में सारी मटर की स्टफिंग डाल देंगे। अब इसको हमें पीस लेना है। इसमें हमें पानी वगैरह का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। ऐसे हम इसको पीस लेंगे। ये देखिए मैंने मटर को इस तरीके से दरदरा पीस लिया है। बिल्कुल बारीक पेस्ट नहीं बनाएँगे इसको, ऐसे ही दरदरा रखेंगे। अब मैंने यहाँ पे स्टफिंग को एक कटोरी में निकाल लिया है इस तरीके से। अब हमने जो बैटर रखा था पहले पीस करके वो भी अच्छे से सेट हो गया है। तो अब इसमें डाल देंगे one four teaspoon baking soda, cooking soda, मीठा सोडा, जो भी आप इसको बोलते हो, डाल करके अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। और ये हमें जब बनाना है तभी डालना है, पहले से डाल के नहीं रखेंगे। मैंने यहाँ पर एक तवा रख दिया है गर्म होने के लिए और अब इसको हम तवे को Oil से चिकना कर लेंगे। बहुत ज़्यादा Oil नहीं लगाना है। आप देख सकते हैं वीडियो में कितना Oil लगा रही हूँ। बस तवा जो है चिकना हो जाए उतना ही Oil लगाएँगे इस पर। अब हम एक कलछी लेंगे, कलछी की हेल्प से एक कलछी बैटर जो है हम तवे पर फैला लेंगे इस तरीके से। बहुत बड़ा नहीं फैला रही हूँ मैं। अब देखिए जो चीला है वो एक साइड से हो गया है तो इसको अब इस तरीके से पलट देंगे और जिस साइड से ये हो चुका है उसी उस साइड पे हमने जो मटर की स्टफिंग बना के रखी है उसको इस तरीके से टिक्की का शेप देंगे और चीले के ऊपर हल्का सा इसको प्रेस करते हुए इसको चिपका देंगे इस तरीके से। बहुत ज़्यादा इसको मोटा नहीं करना है, पतला ही रखेंगे स्टफिंग को। अब हम इसके ऊपर फिर से जो हमने जो बैटर है उसको स्पून की हेल्प से हमें पतला पतला फैला देना है, गाढ़ा नहीं रखेंगे, पतला ही फैलाएँगे। स्टफिंग लेंगे और उसको चारों तरफ स्पून की हेल्प से फैला देंगे इस तरीके से। और देखिए अच्छे से फैल गया है। अब ऊपर की साइड में हम थोड़ा सा Oil डालेंगे और इसको अब हम पलट लेंगे। पलट के दूसरे साइड से इसको कुक करेंगे। ये देखिए नीचे की साइड से बहुत अच्छा कलर आया और अच्छे तरीके से सिक गया है।
अब इस चीले को ऐसे ही हमें अलट पलट के दोनों साइड से अच्छे तरीके से इसको पकाना है, सेकना है अच्छे तरीके से। ये देखिए इस तरीके से जैसे ऊपर की साइड में कलर आया है वैसे नीचे की साइड में को भी इसी तरीके से हम सेकेंगे। स्पैचुला लेंगे और उससे किनारों को अच्छे से प्रेस करते हुए हमें इसको सेकना है ताकि कहीं से भी कच्चा ना रहे। और देखिए इस साइड से भी अच्छे तरीके से सिक गया है, अच्छा सा कलर आ गया है गोल्डन कलर। तो दोनों साइड से इसको ऐसे हमें सेक लेना है और ये जो नाश्ता ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और हेल्दी तो होता ही है क्योंकि हमने इसमें Oil का यूज़ बहुत कम किया है। ये देखिए दोनों साइड से इसको ऐसे अलट पलट के सेक लेंगे और ये जो नाश्ता है हमारा बन के रेडी है, इसको अलग प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए अब ये बन गया है तो इसी तरीके से दूसरा बना लेंगे।
ये देखिए इसी तरीके से दूसरा भी हम बना लेंगे, पर अब हम तवे पे Oil नहीं लगाएँगे, बिना Oil लगाई हमें बैटर को तवे पर फैलाना है। अब इसको ढक देंगे कुछ सेकंड के लिए। और ये देखिए जो चीला है वो नीचे की साइड से हो गया है, तब इसको हम पलट लेंगे। पलट के दूसरी साइड पे अब हमने जो मटर की स्टफिंग है उसको रख लेंगे। इस तरीके से टिक्की के जैसा इसको शेप देंगे। अब उसके ऊपर फिर से जो हमने बैटर बना के रखा है वो डाल देंगे, डालकर अच्छे से इसको फैलाना है। देखिए इस तरीके से फैला देंगे चारों तरफ। जैसे हमने पहला बनाया है उसी तरीके से इसको भी बना लेंगे। थोड़ा सा Oil डालेंगे इसके किनारों पे अब। और ये देखिए इसको भी दोनों साइड से अलट पलट कर अच्छे से इसको देखना है, प्रेस कर करके, ताकि कहीं से भी ये कच्चा ना रहे। और ये देखिए हमारा जो ये ब्रेड का चीला है मटर की स्टफिंग के साथ ये बन के रेडी हो गया है। ये देखिए अब मैं इसको आपको कट करके दिखाती हूँ कि अंदर से ये कैसा है। ऊपर से ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी रहता है और अंदर से बिल्कुल सॉफ्ट रहता है। आप इसे ब्रेकफास्ट में बना के खाइएगा, आप लोगों को ये बहुत पसंद आएगा। और ये देखिए बिल्कुल पास से मैं दिखा रही हूँ। इसकी जो स्टफिंग होती है वो भी बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। आप लोगों को Recipe कैसी लगी, Recipe पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। मुझे कमेंट करके बताइएगा आप लोगों को Recipe कैसी लगी। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल बटन को ज़रूर हिट करिएगा।